आप सुन रहे हैं urdu का पहला novel Mirat ul Uroos, तहरीर Deputy Nazir Ahmad। हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन के लिए बेल का आइकन दबाना ना भूलिएगा। शुक्रिया।
बाब तेरहवां, Asghari पर मामा का पहला वार। एक दिन बरसात के मौसम में बादल घिरा हुआ था। नन्ही नन्ही फुहार पड़ रही थी, ठंडी ठंडी हवा चल रही थी। मोहम्मद कामिल ने कहा, आज तो कढ़ाई को दिल चाहता है, लेकिन बशर्त ये कि तमीज़दार बहू एहतमाम करें। Asghari कोठे पर रहा करती थी। उसको खबर नहीं कि मोहम्मद कामिल ने कढ़ाई की फरमाइश की। मामा अजमत घी, शक्कर, बेसन वगैरह सामान ले आई और मोहम्मद कामिल से कहा, साहबजादे लीजिए, सब सौदा तो मैं ले आई, जाऊं बहू साहब को बुला लाऊं। कोठे पर गई तो Asghari से कढ़ाई का कुछ तस्करा तक नहीं आया। उसी तरह उल्टे पांव उतर आई और कहा, बहू कहती हैं मेरे सर में दर्द है। मामा अजमत से मामूली खाना तो पक नहीं सकता था, कढ़ाई क्या खाक तलती, सब चीज़ों का सत्यानाश मिलाकर रख दिया। किस चाव से तो मोहम्मद कामिल ने फरमाइश की थी। बदमज़ा पकवान खाकर बहुत उदास हुआ। कोठे पर गया तो बीबी को देखा बैठी हुई अपना पायजामा सी रही हैं। जी ही जी में नाखुश हुआ कि ऐ सीने को सर में दर्द नहीं और ज़रा कढ़ाई को कहा तो दर्द सर का बहाना कर दिया। ये पहली नाखुशी मोहम्मद कामिल को Asghari से पैदा हुई और दस्तूर है कि मियाँ बीबियों में बिगाड़ इसी तरह की छोटी छोटी बातों में पैदा होता है। अजबस के अक्सर छोटी सी उम्र में ब्याह हो जाता है। खुदा के फजल से अक्ल मुस्लिहत अंदेश ना मियाँ में होती है ना बीबी में। अगर ज़रा सी बात भी खिलाफ मिजाज देखी तो मियाँ अपने को अकड़े बैठे हैं और बीबी अलग मुंह उंधाए लेटी हैं। और जब एक जगह का रहना सहना हो तो मुखालिफ की छोटी छोटी बातों का बेशतर वाक़ा होना क्या ताज्जुब है। ये मुखालफत कसरत से होते होते दोनों तरफ से लिहाज और पास जाता है और तमाम उम्र जूतियों में दाल बढ़ती रहती है। सबसे बेहतर तदबीर ये है कि मियाँ बीबी शुरू से अपना मामला एक दूसरे के साथ साफ रखें और अदना रंजिश को पैदा ना होने दें, वरना यही छोटी छोटी रंजिशें जमा होकर आखिर को फिसाद अजीम हो जाएंगी।
और रंजिश को पैदा ना होने देने की हिकमत ये है कि जब कोई ज़रा सी बात भी खिलाफ मिजाज वाक़ हो, उसको दिल में ना रखें। अगर मोहम्मद कामिल बीबी से बतौर शिकायत पूछता कि क्यों साहब, ज़रा सा काम ना हो सका तुमसे और दर्द सर का बहाना कर दिया, उसी वक्त दो चार बातों में मामला तय हो जाता और मामा अजमत की फितरत खुल पड़ती। लेकिन मोहम्मद कामिल ने मुंह पर तो लगाई मोहर और दिल में दफ्तर शिकायत लिख चला। असगरी को मोहम्मद कामिल की कम अल्तफाती से खटका हुआ और समझी कि खुदा खैर करे, लड़ाई का आगाज़ नज़र आता है। सास को देखता तो उनको भी किसी कदर मुकद्दर पाया। हैरत में थी कि इलाही क्या माजरा है।
अगला बाब सुनने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक को क्लिक कीजिए। शुक्रिया।